अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by steps AutoCAD Urdu में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेसन में हम अपने प्रैक्टिकल स्टार्ट कर रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको पिछले लेसन के अंदर बताया था, प्रैक्टिकल के अंदर हमारा मेन मकसद क्या होगा। तो इस लेसन में मैं कुछ डायग्राम्स पे ऊपर काम करूंगा, फिर उसके ऊपर आप खुद काम करें। इस तरह से हम आगे अपने इस सिलसिले को आगे की तरफ लेकर चलते जाएंगे। अब स्टार्ट करते हैं अपना ऑटोकैड। ऑटोकैड को आप डबल क्लिक कर दें, आपके पास ऑटोकैड ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहला काम स्टूडेंट्स, हम अपनी असाइनमेंट्स को देख लेते हैं। ऑटोकैड ओपन करने के बाद आ जाता हूं मैं अपने असाइनमेंट्स नंबर वन के ऊपर आ गया, और बेसिकली ये मैंने पिक्चर फॉर्म में आपके लिए बनाकर रखी हुई है, क्योंकि पिक्चर्स का ये होगा आपके पास ये डाउनलोड हो जाएगी। आप इसको प्रिंट निकालना चाहें इसका प्रिंट निकाल सकते हैं, इसको अपने सिस्टम यानी कि दूसरी विंडो में ओपन कर कर इसको देखकर आप बना सकते हैं, या आप अपने पास इसका प्रिंट निकाल कर काम कर सकते हैं। तो इस डायग्राम के अंदर देखें, मैंने एक सिंपल सा ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। अब इस असाइनमेंट्स के अंदर जो मेन चीज है वो क्या है, आपके पास एक गोलनुमा शेप नजर आ रही है, जो डेफिनेटली हमें अब मालूम होगा ये क्या चीज है। बिल्कुल हमारे पास ये क्या है, एक सर्कल है। अब इसमें ये वैल्यू दी हुई है। अब ये जो मेरे पास सर्कल है इसकी मेरे पास यहां पर वैल्यू आई हुई है। देन मेरे पास छोटे छोटे और तकरीबन छह सर्कल आ रहे हैं और इनकी जो वैल्यू मेरे पास दी गई है वो क्या है, तीन इंच है। अब तीन इंच क्या है, तीन इंच मेरे पास आर, आर से क्या मुराद थी आपके पास रेडियस आपका था, मैं आपको बता चुका था आपने रेडियस कैसे ड्रॉ करना है। देन आपके पास इधर आपके पास ये क्या आ रहा है, छह फीट डायामीटर आपके पास आ रहा है। उसी तरह से और देखिए ये बिल्कुल सर्कल एक दूसरे के आमने सामने है, तो ये काम मैंने करना है। तो आए डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर ये भी देख लीजिएगा, हमारे पास यहाँ पर जो मार्क है वो किसका है, इंच और फीट्स के अंदर हम रहकर काम करेंगे। तो सबसे पहला काम अपने यूनिट्स को सेटअप कर लेते हैं। यूनिट्स के अंदर चले जाएं, इंजीनियरिंग, फीट्स और इंच, डी डी एंटर कर दें डायमेंशन के लिए, और इसको भी आप इंजीनियरिंग, फिट्स और इंच दे दें और ओके कर दें। अब व्यू के अंदर जाएं, डिस्प्ले के अंदर जाएं, यूसीएस आइकन ओरिजिन पर आ जाएं और इसको ओरिजिन कर दें। अब ये स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपना लेसन, यानी कि आज का हम जो हमारा काम है वो है इस असाइनमेंट्स नंबर वन के ऊपर काम करना है, अपने प्रोजेक्ट नंबर वन के ऊपर काम करना है। तो सबसे पहले मैं जो उसको स्टार्ट लूंगा वो मैं इसके लिए ये वाला सर्कल क्रिएट करूंगा जिसका डायामीटर मेरे पास सिक्स का है। तो मैंने क्या किया डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे सर्कल के ऊपर गया, लेकिन शॉर्टकट के थ्रू आप काम करें, सी एंटर करें, सर्कल एक्टिव हो जाएगा, कहीं भी से क्लिक कर दें, आपने इसको सेंटर पॉइंट दे दिया। अब मेरे पास जो उसका डायामीटर था वो कितना था, सिक्स फीट्स का था। तो आपने डायामीटर के लिए यहां से क्या एंटर कर देना है, डी। आप डी एंटर करें और इसको भी आप सिक्स फीट्स की वैल्यू दे दें, तो आपके पास डायामीटर आपका सेम टू सेम ड्रा हो जाएगा।
देन दूसरी जो सेकेंडली आपने चीज देखनी है वो क्या है, आपके पास ये सिक्स सर्कल आ रहे हैं और इनका मेरे पास जो रेडियस आ रहा है वो कितना आ रहा है, तीन इंच आ रहा है। अब ये मैंने कैसे शेप्स बनानी है, अब आपके सामने तो ये तो आर्क नजर आ रही है, लेकिन आर्क नहीं है ये, ये सर्कल है। कैसे, आपने एक सर्कल ले लेना है, क्योंकि देखें मैं यहां से लेता हूं इसकी बेस से, तो मैं इसके बिल्कुल मिडल पे आ गया हूं यहां पे, और मैंने सिंपल यहां पे तीन एंटर कर दिया। अब आप ए आर एरे लगा दोगे, आर ए आर एरे, यानी कि एरे पे चले जाएंगे, एरे पे क्लिक कर दें। यहाँ पे आपके पास क्या है, पोलर। पोलर में जाने के बाद सिलेक्ट ऑब्जेक्ट, अब इस ऑब्जेक्ट को आप क्लिक कर डालें, एंटर कर दें। इसका सेंटर पॉइंट चूज करेंगे, मुझे इसका जो मिड पॉइंट चाहिए वो बिल्कुल इधर मिड पे चाहिए, मैंने मिड पे ले लिया और यहाँ पे मैं सिंपल सिक्स एंटर कर देता हूँ। ये देखिए, क्योंकि मुझे सिक्स टाइम इसे मूव करवाना है। अब आप इसे प्रीव्यू करें तो बिल्कुल एक्सेप्ट कर दें आप इसे। अब ये हो गया, लेकिन मेरे पास फिर देखें, मेरे पास तो यहाँ पर इधर लाइनें आ रही हैं, ये सर्कल यहाँ पे देखें ये नहीं है, जबकि इधर मुझे ये वाली शेप चाहिए। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपल आप ट्रिम का यूज करेंगे, टी आर, ट्रिम के ऊपर क्लिक कर दें या टी आर। मैं याद रखिएगा स्टूडेंट्स, आपके बाद मैं जो भी काम करूंगा मैं शॉर्टकट की बेस पे करूंगा, लेकिन मैं उनका नाम लेता जाऊंगा, आपको वो शॉर्टकट्स ढूंढनी है। अगर आप शॉर्टकट्स के ऊपर काम करेंगे तो आपको काम आएगा, अदरवाइज मुश्किल है। टी आर एंटर कर देते कीबोर्ड से, मैंने एंटर किया और डबल एंटर करने के बाद अब जो जो एरिया मुझे नहीं चाहिए उसके ऊपर मैं जाकर क्लिक करता हूँ। देखिए सर्कल नहीं चाहिए, देन मुझे ये लाइन नहीं चाहिए, सर्कल नहीं चाहिए, देन नहीं चाहिए, this one, this one, this one to this one. तो ये चीजें मुझे नहीं चाहिए थी, मैंने इन सबको डिलीट कर दिया है। अब आप कंट्रोल एस कर दें, इसको अपने पास सेव कर दें। मैं इसे अपने पास सेव कर देता हूं असाइनमेंट्स के नाम से, वन के नाम से मैंने इसको सेव कर दिया। अब हम इसकी डायमेंशन उठा लेते हैं डियर स्टूडेंट्स। सबसे पहले जो मेरे मुझे डायमेंशन उठानी है वो मेरे पास सिक्स फिट्स की होनी चाहिए। क्या ये क्यों मेरे पास सिक्स फिट्स आ रहा है, डायमीटर है इसका, तो आपके पास डायमीटर टूल है, आप इधर चले जाएं और यहाँ पे ले, नजर नहीं आ रहा, D I M S C A L E, dim scale enter करें और मैंने इसको कुछ वैल्यू दे दी तीन चार फिट्स की, तो देखा आपके पास ये छह फिट्स नजर आ चुका है। देन आपके पास एक रेडियस है जो कि इस चीज का है, तो देखें आपका रेडियस भी तीन इंच का नजर आ चुका है। जब तमाम ऑब्जेक्ट्स आपके सेम टू सेम उसी तरह के हो जाएंगे, मींस आपका काम बिल्कुल ठीक हुआ। तो डियर स्टूडेंट्स, ये तो था हमारा प्रोजेक्ट और उसके ऊपर मैंने आपको काम करने का मेथड बताया है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर मिलते हैं। मजीद मालूमात और अपडेट के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com, जहां पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको फ्री ऑनलाइन करवाए जाते हैं। एंड में एक टेस्ट लेने के बाद xpacademy.com की तरफ से आपको एक सर्टिफिकेट भी इशू किया जाता है, जिसकी हार्ड कॉपी बज़रिया टी सी एस आपके बताए हुए एड्रेस के मुताबिक आपको भेज दी जाती है। इसके अलावा डियर स्टूडेंट्स, अगर आप हमसे इन वीडियोस इस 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 कोर्स की वीडियो सीडीज़ या डीवीडीज़ परचेज करना चाहते हैं तो आप हमें इसी ईमेल पर इसी ईमेल पर यानी कि xpacademy@ybl.com या आप हमें कॉल कर सकते हैं zero three four three nine zero one seven seven nine पर। इस उम्मीद के साथ अपनी दुआ में आप हमें याद रखेंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में फिर मिलते हैं। यहाँ पर स्टूडेंट्स मैं आपको एक और बात ये बताना चाहूँगा, अगर आप इस प्रोजेक्ट की अगर आपको कॉपी चाहिए तो प्लीज़ वीडियो के नीचे देखें, आपके पास डाउनलोड का लिंक नज़र आ रहा होगा कहीं ना कहीं, वहाँ पे क्लिक करें तो आपके पास इस वीडियोस का डाउनलोड लिंक आपके सामने आ जाएगा। तो उसको अपने पास डाउनलोड करें और उनको अपने पास यूज़ करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।